Welcome to our channel Astro with Manoj. आज हम आपको बताएँगे कि कर्क लगन वाले जातकों को कौन सा रत्न धारण धारण करना चाहिए जिससे उनको जीवन में लाभ हो। कर्क लगन की कुंडली में मंगल ग्रह, जो कि दशम भाव और पंचम भाव का स्वामी है, सबसे शुभ ग्रह है। मंगल ग्रह कर्क लगन की कुंडली में योग कारक ग्रह है, इसलिए मंगल ग्रह के शुभ प्रभाव के लिए कर्क लगन की कुंडली वाले मूँगा रत्न धारण कर सकते हैं। कुंडली में अगर मंगल शुभ घरों में स्थित हो, यानी केंद्र के घरों में या त्रिकोण में स्थित हो, यानी कि शुभ ग्रहों से वो दृष्ट वह युक्त हो, तो जातक को मंगल ग्रह के शुभ प्रभाव के लिए मूँगा रत्न धारण करना चाहिए। अगर कुंडली में मंगल त्रिक भाव में चला जाए तो आपको मूँगा रत्न नहीं धारण करना चाहिए। आपको मंगल ग्रह की स्थिति नवमांश कुंडली में भी देखनी चाहिए, कहीं वो त्रिक में तो नहीं चला गया या नीच का तो नहीं हो गया, तब आपको मूँगा धारण नहीं करना चाहिए। मूँगा धारण करने से मंगल ग्रह के कारकत्वों में वृद्धि होती है। अब हम कर्क लगन वालों की बात करते हैं, जिसमें मंगल पंचम भाव और दशम भाव का स्वामी होकर सबसे शुभ ग्रह है। पंचम भाव से हमें जातक के बच्चों के बारे में love affair, artistic talent, lottery, मंत्र तंत्र और स्पिरिचुअल प्रैक्टिस के बारे में पता चलता है। इसी तरह दशम भाव से हमें जातक के power, prestige, name and fame, सफलता, authority, respect, profession, government, high position in life के बारे में पता चलता है। दशम भाव में मंगल को दिग्बल प्राप्त होता है। अब अगर कर्क लगन वाली वाले जातक मूँगा धारण कर लेते हैं तो ऐसे जातक बहुत ही इंटेलिजेंट होते हैं, उसे नेम एंड फेम प्राप्त होती है, वे अपने प्रोफेशन में अच्छी सक्सेस प्राप्त करता है, उसे सरकार की तरफ से लाभ की भी प्राप्ति होती है। ऐसे जातक के बच्चे भी जीवन में अच्छी तरक्की करते हैं। ऐसे जातक के पास भूमि, वाहन, धन और सुख सुविधा के सभी साधन उपलब्ध होते हैं।
ऐसे जातक का एनर्जी लेवल भी अच्छा होता है। वे अपना कार्य करने में दूसरे लोगों से कम समय लेते हैं और अपने जीवन में खूब तरक्की करते हैं। मूँगा धारण कर, करने से कर्क लगन वालों को मंगल ग्रह की महादशा या अंतर्दशा में लाभ की प्राप्ति होती है। इसलिए कर्क लगन वालों के लिए मूँगा धारण करना शुभ है। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो please share, like and subscribe our channel. Thank you for watching.